नमस्कार, कविताओं के हिंदी यूट्यूब चैनल इर्दगीर्थ पर मैं आपका स्वागत करता हूँ आज कविता हुल्लण मुरादाबादी की, हासे कविता उससे पहले कुछ बात हुल्लण मुरादाबादी की, उनके जीवन के वारे में हुल्लन मुरादावादी हासरस के उनकवियों में से एक हैं जिनका डंका देशी नहीं बलकि बिदेशों में भी बजता था सा समंदर पार भी उनकी लोग प्रियता विमिसाल थी पर हुल्लन मुरादावादी उनका असली नाम नहीं था उनका जन्ग के समय नाम रखा गया था सुशील कुमार सुशील कुमार चड़ा 29 मई 2042 को जन्वे थे गुज्रावाला में गुज्रावाला आज पाकिस्तान का हिस्सा है लेकिन तब विवाजन से पहले वो अविवाजित भारत का हिस्सा हुआ करता था गुज्रावाला से विवाजन के बाद में मुरादावाद आबसे थे उनकी कई हाथ से पुस्तकें भगवान के नाम बहुत मशूर हुई उन्हें कलाश्री, अट्टा हास पुरुषकार, काका हात रसी, हास रत्न जैसे अनेग पुरुषकारों से सम्मानित किया गया बॉलिवुड की दो मूवी संतोष और बंदन बाहों में भी उनकी भूमिका थी, उनने एक्टिंग की थी और उनके ओडियो कैसे, HMB, T-Series और वीनस जैसी नामी कमपनियों ने रिलेज किये थे बहुत लोग प्रिये थे वे पर हुलल मुरादाबादी बाद में हुलल हुए, उससे पहले वे सब्र थे वो मंच पर वीरस की कविताएं पढ़के थे और सब्र उनका उपनाम था लेकिन कालांतर में वे खुलल मुरादाबादी हो गए हलाकि उनका परिवार विवाजन के दोरान मुरादाबाद आकर बस गया था और उनकी शिच्छा दिख्छा भी वही हुई, लेकिन बाद में वे मुंबई जाकर शिप्ट हो गए बहतर साल की उम्र में बारह फरवरी दो हजार चौदा को उन्होंने संसार को विदा कह दिया अनन्द यात्रा पर चले गएगा आज सुनिये उनकी एक हास रचना क्या बताएं आपसे आननली जी, क्या बताएं आपसे क्या बताएं आपसे हम हाथ मलते रह गए गीत सूखे पर लिखे थे बाड में सब बह गए भूक महंगाई गरीबी इश्क मुझसे कर रही थी एक होती तो निभाता एक होती तो निभाता तीन मुझ पर मर रही थी मच्छर, खटमल और चूहे घर मेरे महमान थे मैं भी भूका और भूके ये मेरे भगवान थे हर तरफ चूहे ही चूहे देखकर घबरा गए कुछ नहीं जब मिल सका तो भाव में बहने लगे कुछ नहीं जब मिल सका तो भाव में बहने लगे और चूहों की तरह ही दुंदवा भगने लगे हमने तब लाईट जलाई ऐसास हो गया हमने तब लाईट जलाई डायरी ले पिल पड़े हमने तब लाईट जलाई डायरी ले पिल पड़े चार कविता पांच मुक्तक गी दस हमने पड़े हमने तब लाइट जलाई डाइरी लेपिल पड़े चार कविता पांच मुक्तक गीद दस हमने पड़े चोर क्या करते बिचारे उनको भी सुनने पड़े रो रहे थे चोर सारे बहाव में बहने लगे एक सौका नोट देकर इस तरह कहने लगे कभी है तु करुन रसका हम जो पहले जान जाते सच बताएं दुम दवाकर दूर से ही भाग जाते अतिति को कविता सुनना ये बहन कर पाप है तो बित्रों कैसी लगी है कभी आपको ये कविता हमें कर बताईएगा पहली वार आये तो सब्सक्राइब कीजिएगा गंटी का बटन दवाकर और नोटिफिकेशन आउन कीजिएगा और महत महबबत है आपको मुझसे मैं जानता हूं लाइक तो करके ही जाएंगे आपकी टिपड़ियां हमें संबल देती हैं हमें टिपड़ी कर ब भारत जै भारत वंदे मातर हूं